नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं मॉन्टेक एलसी टैबलेट के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन है वो खासकर जो अलग अलग एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं उसके इलाज में यूज़ की जाती है। तो मान लो आपको एलर्जी हुई है, उसके कारण क्या होता है कि लगातार आपको छींकें आती रहती है, फिर नाक से पानी बहने लगता है, फिर कुछ लोगों को क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा इचिंग होने लगती है, स्किन के ऊपर जो वो रैशेस बन जाते हैं। तो ऐसे कंडीशंस को ठीक करने के लिए मॉन्टेक एलसी टैबलेट जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसके बारे में डिटेल में जानते हैं कि उसका कंटेंट क्या है, फिर किस तरह से मेडिकेशन अपना काम करती है, उसका डोज वगैरह क्या है, तो डिटेल में जानते हैं मॉन्टेक एलसी टैबलेट के बारे में आज के लेक्चर के अंदर। तो ऐसे ही आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो मेडिसिन कोर्स में आप बहुत सारी दवाइयों के बारे में डिटेल में सीख सकते हैं। तो अब आधे टॉपिक पे और समझते हैं मॉन्टेक एलसी टैबलेट के बारे में। तो ये मेडिकेशन जो है वो ऐसे क्लास का दवाई है कि जिसको हम एंटी हिस्टामाइंस कहते हैं और इसके अंदर दो दवाइयों का कॉम्बिनेशन है। तो जो सॉल्ट कंटेंट है उसके अंदर जो दो दवाइयाँ हैं, पहली जो है वो है मॉन्टेलुकास्ट करके कि जो 10 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है, और जो दूसरा है वो है लिवोसेट्रिजिन की जो 5 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो सन फार्मा जो है उसका मैन्युफैक्चर है और पॉपुलर उसका यूज हम देखें तो एलर्जी के लिए ये मेडिकेशन जो है वो खासकर यूज की जाती है। तो आप समझते हैं उसके लेबल के बारे में अच्छे से। तो यहाँ पे आप लेबल में आप स्टडी करो तो सबसे पहले ऊपर की ओर आप देखो तो आर एक्स लिखा हुआ देखने को मिलेगा, मतलब कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। तो जब भी उसको रिटेल में बेचा जाता है तो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही बेचा जाता है। फिर ये आ गया है उसका ब्रांड नेम मॉन्टेक एलसी। तो मॉन्टेक जो नाम पड़ा है वो पड़ा है मॉन्टेलुकास्ट पर से, मॉन्टेलुकास्ट पर से मॉन्टेक लिया गया है, और जो पीछे एलसी लिखा गया है उसका मतलब होता है ये लिवोसेट्रिजिन। तो इस तरह से दो दवाइयाँ जो है उसके अंदर कॉम्बिनेशन में है। तो जो लगातार समझो कि आपको छींकें आती रहती है, फिर नाक से पानी बहता है या फिर आपको एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती है, तो उसको ठीक करने के लिए एक बहुत अच्छी दवा के रूप में ये जो है वो यूज़ की जाती है। तो यहाँ पे आप उसका कंटेंट देख सकते हैं कि ये जो मेडिकेशन जो है वो अनकोटेड टैबलेट है और मॉन्टेलुकास्ट 10 मिलीग्राम है और लिवोसेट्रिजिन उसके अंदर 5 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट है। कलर्स की हम बात करें तो फेरिक ऑक्साइड रेड और फेरिक ऑक्साइड येलो करके जो कलर्स है उसके अंदर जो है वो ऐड किए गए हैं। आगे जानते हैं उसके इंस्ट्रक्शंस के स्टोरेज के बारे में। तो स्टोर की जाती है रूम टेम्परेचर पे और ध्यान रखना है कि आपको लाइट एंड मॉइस्चर से ये मेडिकेशन को जो है वो प्रोटेक्ट करनी होती है। इस तरह से प्रॉपर जो है उसका पैकिंग जो है वो अवेलेबल होता है। और शेड्यूल एच की भी यहाँ पे वार्निंग है कि जैसे मैंने आपको आगे भी बताया कि ये मेडिकेशन प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड है, तो रिटेल में जब भी आपको बेचना है तो आपको प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको जो है वो बेचनी होती है।
अब बात करते हैं कि मॉन्टेल्यूकास्ट क्या है, वो आप अच्छे से समझो। तो मॉन्टेल्यूकास्ट जो है वो ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट मेडिकेशन है और ये मेडिकेशंस क्या करती है, जो ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर्स होते हैं उनको ब्लॉक कर देता है। तो ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर ब्लॉक होने से क्या होता है कि जो कुछ ऐसे मेडिएटर्स रिलीज होते हैं कि जो एलर्जिक रिएक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो धीरे धीरे कम हो जाते हैं और उसके कारण क्या होता है कि समझो कि आपको जो भी सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं एलर्जी के रिलेटेड, वो ये दवाई लेने के बाद जो है वो धीरे धीरे कम हो जाते हैं। फिर मॉन्टेल्यूकास्ट जो है वो अस्थमा के इलाज में भी यूज की जाती है और बहुत सारे एलर्जिक रिएक्शंस को ठीक करने के लिए ये यूजफुल साबित होता है। फिर जो एलर्जी के लिए एक मेडिएटर या फिर एक मारक जो होता है आईजीई, इम्यूनोग्लोबुलिन ई का जो लेवल जो है वो बढ़ जाता है जब भी आपको एलर्जी होती है। तो आईजी लेवल को भी रिड्यूस करने में मॉन्टेल्यूकास्ट जो है वो आपको मदद करती है और उसका जो डोज रहता है वो खासकर 10 मिलीग्राम जितना दिन में एक बार जो है वो पेशेंट लेता है। लिवोसेट्रिजिन जो एक एंटी हिस्टेमाइन ड्रग है और ये क्या करता है, हिस्टेमाइन रिसेप्टर्स को ब्लॉक करता है, जिसके कारण जो साइटोटॉक्सिक मेडिएटर्स जो है, जो रिस्पॉन्सिबल है एलर्जी के लिए, जो हिस्टेमाइन, तो हिस्टेमाइन रिसेप्टर ब्लॉक होने से हिस्टेमाइन का जो लेवल जो है वो आपके शरीर में धीरे धीरे कम होने लगता है और हिस्टेमाइन जो है वो स्पेशली रिस्पॉन्सिबल बनता है बहुत सारे एलर्जिक रिएक्शंस के लिए। तो क्या होता है कि जब भी हिस्टेमाइन का लेवल आपके शरीर में कम हो जाता है तो एलर्जी जो है वो धीरे धीरे ट्रीट होने लगती है और उसके जो सिम्टम्स है वो आपके शरीर के अंदर जो है वो कम हो जाते हैं। तो लिवोसेट्रिजिन का जो डोज बनता है वो रहता है पाँच से लेकर दस मिलीग्राम जितना ओरली जो है वो पेशेंट लेते हैं। तो अब बात करते हैं ये मेडिकेशंस के यूज की। तो सबसे पहले ये जो मेडिकेशन है वो बहुत सारे एलर्जिक रिएक्शंस को ठीक करती है। तो उसमें जो रनी नोज मतलब कि नाक से पानी बहना, कि समझो कि जैसे ही आप कोई धूल या मिट्टी के कांटेक्ट में आते हैं या फिर पोलन की आपको एलर्जी है, डस्ट की एलर्जी है या फिर किसी भी तरह की एलर्जी, तो तुरंत क्या होता है कि आपके नाक से पानी बहने लगता है। फिर वाटर आइज मतलब कि आँख से पानी आने लगता है, आंखें लाल हो जाती है। फिर स्नीजिंग मतलब कि बार बार आपको छींकें आती है या फिर लगातार छींक आती रहती है। और कोल्ड की कंडीशन प्रोड्यूस होती है, फीवर कई बार कुछ लोगों को देखने को मिलता है। फिर एलर्जी के कारण कुछ लोगों को एक्जिमा की जिसको हम स्किन डर्मेटाइटिस कहते हैं वो हो जाता है, या फिर हाइव्स डेवलप हो जाते हैं स्किन के ऊपर की जिसको हम रेड पैचेस कहते हैं, या फिर डॉट्स बन जाना आपकी स्किन के ऊपर। फिर दूसरा यूज देखें तो अस्थमा के इलाज में भी उसको प्रिस्क्राइब की जा सकती है। पेट एलर्जी मतलब कि किसी आप एनिमल के कांटेक्ट में आते हैं तो उसके कारण आपको एलर्जी हो जाना। फिर डस्ट की एलर्जी है, skin rashes, allergic rhinitis, urticaria या फिर कंजक्टिवाइटिस। तो ये सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए मॉन्टेक एलसी टैबलेट जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। अब बात करते हैं उसके डोज की। तो जो मिनिमम डोज है वो रहेगा एक टैबलेट पर डे। तो किसी भी टाइम जो है वो पेशेंट एक टैबलेट ले सकता है, खासकर आप खाना खाने के बाद जो है वो उसको ले सकते हैं। मैक्सिमम डोज की हम बात करें तो दिन में दो टैबलेट ले सकता है मैक्सिमम डोज के तौर पे, बट दो से ज़्यादा टैबलेट नहीं लेनी चाहिए।
एक या दो टैबलेट ही दिन में लेना इनफ रहता है। बच्चों के लिए बात करें तो बच्चों के लिए जो उसका हाफ डोज होता है एडल्ट से, तो इसीलिए जो है वो सन फार्मा ने ही मॉन्टेक एलसी करके बच्चों के लिए सिरप बनाई हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 60 एम एल पर क्या ये सिरप जो है वो खासकर अवेलेबल होता है बच्चों के लिए। समझो कि सेम सिम्टम्स बच्चों में होता है तो उनके लिए टैबलेट के बजाय जो है वो आप मॉन्टेक एलसी किड सिरप जो है वो यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं उसके साइड इफेक्ट्स के। तो ये दवाई लेने के बाद कुछ लोगों को नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील होता है कि जी घबराता है, उल्टी हो जाना, ड्राइनेस फील करना माउथ के अंदर, तो ये एक साइड इफेक्ट है। तो आपको क्या करना पड़ता है कि बार बार पानी पीना पड़ता है, प्यास ज़्यादा लगती है और ड्राइनेस फील होता है आपके गले के अंदर, आपके ओरल कैविटी के अंदर। स्किन के ऊपर कुछ लोगों को रैशेज हो जाते हैं कि अगर उनको ये मेडिकेशन सूट नहीं करती, कुछ लोगों को डायरिया यानी कि दस्त हो जाते हैं, सिर दर्द, स्किन रैशेज और माइल्ड स्लीपीनेस एंड वीकनेस, मतलब कि ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको नींद आ सकती है। तो खास ध्यान ये रखना है कि उसको आप हाई डोज में कभी भी यूज़ ना करें। जो मैंने अभी आपको बताया कि एक टैबलेट या फिर मैक्सिमम दो टैबलेट ही लेनी चाहिए, उससे ज़्यादा दवाई जो है वो ये ना ले आप। आगे बात करते हैं उसके वार्निंग्स की। तो पहली वार्निंग ये रहेंगी कि ऐसे पेशेंट की जिनको पीकेयू का प्रॉब्लम है, मतलब फिनाइल कीटोन्यूरिया के जो पेशेंट्स हैं उनको ये मेडिकेशन जो है वो नहीं देनी चाहिए। फिर सेकंड, किसी को एलर्जी है मॉन्टेलुकास्ट की या फिर लिवोसेट्रिजिन की, तो भी ये मेडिकेशन आप यूज़ ना करें। किसी को हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस हो जाते हैं। फिर एक वार्निंग ये है यहाँ पे कि ये मेडिकेशन लेने के बाद आप ड्राइव ना करें, तो ये खास ध्यान रखना है कि do not drive after using this medication. फिर किसी को लीवर डिसीज है, किडनी डिसीज है या फिर प्रेगनेंसी की कंडीशन है, तो वो कंडीशन में भी ये दवाई को यूज ना करें। अब जानते हैं ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में। तो मॉन्टेलुकास्ट जो है वो कॉम्बिनेशन में कुछ दूसरी दवाइयों के साथ इंटरेक्शंस कर सकता है और उसकी इफेक्ट कम हो सकती है। जैसे कि मान लो आप डाईफिनाइल हाइड्रेमाइन के साथ कॉम्बिनेशन में मॉन्टेक एलसी यूज करते हैं, तो ये दोनों को कॉम्बिनेशन में यूज करने से दवाई की इफेक्ट जो है वो कम हो सकती है। फिर डुलोक्सेटिन के साथ कॉम्बिनेशन में यूज ना करें, pregabalin, midodrine, alprazolam and ritonavir जैसे दवाइयों के साथ कभी भी कॉम्बिनेशन में मॉन्टेक एलसी को यूज ना करें। तो ऐसे ही समझे कि आपको बहुत सारी दवाइयों के बारे में डिटेल में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अभी डाउनलोड करें मोबाइल एप्लीकेशन PHARMAROCKS या फिर हमें व्हाट्सएप करें मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। Good luck and all the best.